जय माता दी दोस्तों, कैसे हैं आप सभी? दोस्तों, श्राद्ध पक्ष शुरू हो चुके हैं। 14 सितंबर से 28 सितंबर तक श्राद्ध पक्ष हैं और श्राद्ध पक्ष में धूप ध्यान करने से पितरों को ऊर्जा मिलती है और वो हमेशा आपके ऊपर अपनी कृपा बनाए रखते हैं। पितृपक्ष में पितृ दोषों से मुक्ति पाने के लिए कई प्रकार के उपाय भी किए जाते हैं। तो चलिए जानते हैं उन उपायों के बारे में जो पितृ पक्ष में आपको ज़रूर करने चाहिए। लेकिन उससे पहले चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें और घंटी के बटन को दबा दें ताकि हमारी सभी वीडियोज़ की नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके। दोस्तों, पितृपक्ष की अमावस्या जो होती है उस दिन कुओं को खाना ज़रूर खिलाना चाहिए क्योंकि इससे पितृ प्रसन्न होते हैं। इसके अलावा पितृपक्ष में हर दिन जब भी घर पर रोटी बने तो पहली रोटी गाय के लिए आप निकाल कर रख दें, जिससे पितरों की कृपा हमेशा आपके ऊपर बरसती रहे। हर दिन कुत्ते के लिए भी एक रोटी निकाल कर रखें। गाय और कुत्ते को रोटी खिलाने से पितृ दोषों से मुक्ति मिलती है, ये बहुत ही अच्छा होता है। और पितृपक्ष में गंगा स्नान करना, पितरों के लिए तर्पण करना, श्राद्ध व धूप ध्यान करना भी बहुत ही शुभ, बहुत ही अच्छा माना जाता है। पितृपक्ष के दिनों में हर रोज पीपल के पेड़ पर यदि आप कच्चे दूध के साथ जल मिलाकर चढ़ाते हैं तो पितरों का आशीर्वाद आपको मिलता है और आपकी हर इच्छा पूरी होती है। पितृपक्ष में यानी श्राद्ध पक्ष में ब्रह्मचर्य का पालन अगर हो सके तो ज़रूर करना चाहिए। पितृपक्ष में नियमित रूप से गीता का पाठ आप ज़रूर करें, इससे पितरों की कृपा हमेशा आपके ऊपर बरसती रहती है। तो दोस्तों, और अधिक ऐसी जानकारियों के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें।